प्यार की ये कहानी सुनो, एक लड़का था एक लड़की थी, होती क्या है जवानी सुनो, एक लड़का था एक लड़की थी, वो भी एक दौर था वक्त ही और था जब वो थे अजनबी, दोनों तन्हा से थे पर वो कहते किसे बात जो दिल में थी। आज आपके प्यार की कहानी मैं अपनी ज़ुबानी और टैरोट की ज़ुबानी सुनाने आई हूँ। अगर दिलचस्पी रखते हो अपनी प्यार की कहानी को सुनने को लेकर तो डेफिनेटली आज का वीडियो आपके लिए है। मेरी तबीयत थोड़ी थोड़ी सी ठीक नहीं है, सांस लेने में इश्यूज़ हो रहे हैं, मुझे पता नहीं क्यों, शायद ठंड की वजह से। लेकिन स्टिल जब मैं वीडियो बनाती हूँ तो फुल जोश के साथ बनाती हूँ और वहाँ पर मैं फिर सोचती नहीं हूँ कि क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो प्रॉब्लम्स को साइड में रखते हुए फुल जोश के साथ, फुल एनर्जी के साथ आज आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ। एंड शुरुआत करूँगी नए साल की पहली रीडिंग मेरी। <laughs> आप लोगों की रिक्वेस्ट पे, आप लोग जानना चाहते थे कि आगे क्या हो सकता है आपकी लव लाइफ में, वो तो देखेंगे ही, लेकिन पूरा सब कुछ देखने की कोशिश करेंगे। बहुत कुछ मैं चाहती हूँ एक्चुअली इस रिश्ते का सच मैं आपके सामने लेकर आना चाहती हूँ। अगर आपको बहुत डाउट है कि मेरा जो रिश्ता है क्या है, क्यों मिला है, क्या इसके मायने हैं, क्या इसका फ्यूचर है, इस तरीके के क्वेश्चंस अगर आपको परेशान कर रहे हैं तो उनका जवाब आज की वीडियो में आपको मिल सकता है। लेकिन कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो जो आपके साथ रेजोनेट होता है उसको ले लीजिएगा। जो चीज़ आप चाहते हो कि हाँ ये अच्छा बताया जा रहा है और मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ कि मेरी लव लाइफ में ये हो, तो उसको एफर्म कर लेना। जो इंट्यूटिवली फॉलो करिएगा, जो अच्छा लग रहा है, इंट्यूशन बोल रहा है मेरे लिए है, एफर्म करना। लग रहा है मेरे लिए नहीं है, इग्नोर मार देना, ठीक है। कलेक्टिव रीडिंग है तो बहुत सारे लोगों के साथ तो मैच करेगी, लेकिन हर किसी के साथ मैच कर जाए ये ज़रूरी नहीं होता है। चलिए, <clears throat> उसके बावजूद अगर मुझे कुछ क्लिक होते हैं, कुछ नाम या जो भी, तो मैं आपको बता दूंगी। स्टार्ट करती हूँ आज की रीडिंग और कुछ कार्ड्स निकालूंगी। इंटेंशन मेरे मन में है, क्यों मैं ये कार्ड्स निकाल रही हूँ, क्या मेरा इंटेंशन है। पहले मैं, क्योंकि कहानी सुनाने वाली हूँ आपके प्यार की, तो सबसे पहले मैं कुछ कार्ड्स निकाल के, सारे कार्ड्स एक साथ निकाल के और फिर पूरी कहानी आपके साथ, आपके सामने मैं पेश करूँगी, ठीक है। तो पहला कार्ड, सबसे पहले मेरा न्यू डेक है तो अपने न्यू डेक से स्टार्ट करूँगी आज की रीडिंग। पहली रीडिंग हो रही है मेरी इस डेक से, ठीक है। चलिए, पहला कार्ड यहाँ से मुझे मिलता है यूनिवर्स। ओके, यूनिवर्स गाइड करिए, मुझे बताए मेरे व्यूअर्स के लिए। सबसे पहले एक चीज़ मैं भूल गई कि आपके प्यार की रीडिंग हो रही है, तो सबसे पहले अपने प्यार का नाम ले लो, ठीक है।
आप यहाँ पर आप किसी भी तरीके के रिश्ते में हो सकते हैं, आप अनमैरिड हो सकते हैं, आप मैरिड हो सकते हैं, आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हो सकते हैं, आप सेम जेंडर के साथ हो सकते हैं, ठीक है, जिसके साथ भी एक रिलेशनशिप में है जहाँ पर प्यार है, इमोशंस है, जज्बात है, फीलिंग्स है, ठीक है, जिसको भी आप प्यार करते हैं, जिसके लिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, उसको याद करो, उसका नाम मनी मन दोहराओ और कोई एक बेस्ट पल, बेस्ट मोमेंट जो आप जब भी याद करते हो तो आपके दिल में ना एक you know बढ़िया सा अच्छा सा फीलिंग आपको आने लगती है, वो पल को याद करने की कोशिश करो ताकि एनर्जीज कनेक्ट हो पाए। और देखते हैं कि क्या कार्ड्स आते हैं। यूनिवर्स गाइड करे जो मेरे व्यूअर्स हैं, वो जिनका नाम मनी मन ले रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं आप उनको। पहला कार्ड यहाँ पर हमारे पास आ गया है सेल्फ रिस्पेक्ट, ओके। दूसरा कार्ड हमारे पास यहाँ आ गया है रीपेरेंटिंग योरसेल्फ। नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, बाउंड्रीज, ओके ओके। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, द रेनबो रिवाइवर। नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, अबंडेंस। हम्म, नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, द गार्डन, ओके। दो कार्ड और निकालेंगे, फिर हम दूसरे डेक से निकालेंगे। Sexuality and last card from this deck, soulmates. Okay, यहाँ पर सोलमेट्स एनर्जी है भाई। जिस भी पर्सन के साथ आप डील कर रहे हैं, आपका पार्टनर, ज़्यादातर लोगों के लिए आपका सोलमेट connection है इसके साथ, इस पर्सन के साथ, ठीक है, सोलमेट connection है। लेकिन इसके बावजूद कुछ चीज़ें हैं, मैं अभी पहले और देखूंगी फिर बताऊंगी। <clears throat> यहाँ पर आया है स्पिरिचुअल यूनियन, जो कि मुझे लग रहा था कि सिर्फ सोलमेट connection नहीं है, बहुत लोगों का यहाँ पर ट्विन फ्लेम connection भी है my dear. Wisdom, okay, destiny, yes, ये ट्विन फ्लेम connection है बहुत लोगों के लिए, ये पर्सन आपका डेस्टाइन पार्टनर है। नेक्स्ट है यहाँ पर movement, choices and decisions. Okay, जो जो चीज़ें मुझे निकल के आएंगी ना, मैं सारी चीज़ें बताऊंगी। Prosperity begins, एंड यहाँ पर आया है ट्रम्प का कार्ड। एक last card from this deck, firm foundation. Okay, next अब आ जाते हैं मेन अपने डेक पे, राइडर एंड वेट पे, एंड वहाँ से कुछ कार्ड्स निकाल के भाई पूरी कहानी मैं आपको बता दूंगी। The tower, okay, temperance, three of cups, यहाँ पर है फाइव ऑफ सॉर्ड्स, यहाँ पर है nine of pentacles, knight of wands, the hermit, and यहाँ पर है सेवन ऑफ सॉर्ड्स। अब मैं कुछ फ्यूचर की एनर्जीज निकाल रही हूँ, ठीक है। फ्यूचर, ये अभी मैंने प्रेजेंट सिचुएशन निकाली है प्रॉपर, उसके बाद अभी मैं फ्यूचर या फिर फ्यूचर हम बाद में देख लेंगे, ठीक है, फ्यूचर हम बाद में देख लेंगे, पहले हम इस पर फोकस करते हैं, पास्ट पर और आपका जो अभी प्रेजेंट सिनेरियो है इस connection का। देखो पास्ट में ना यहाँ पर मुझे टावर कार्ड मिला है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं यहाँ पर जिनका अपने पार्टनर के साथ अलगाव हुआ है, कुछ लोगों का डाइवोर्स हुआ है, है ना, सेपरेशन हुआ है, या कोई अच्छा खासा रिश्ता टूटा है जब आप इस रिश्ते में आए हैं तब, जब इस पर-, पर्सन के पास आए हैं। अच्छा, ऑलरेडी मैं आपको एक चीज़ बता चुकी हूँ कि इस पर्सन के साथ आपका सोलमेट connection है और इस पर्सन के साथ आपका ट्विन फ्लेम connection है। या तो ये पर्सन आपका सोलमेट है या फिर ये पर्सन आपका ट्विन फ्लेम है, ठीक है। पहली चीज़। एक चीज़ और मैं देख पा रही हूँ बहुत सारे लोगों का यहाँ पर, जब आप लोग मिले हो ना अपने पार्टनर से, तो या तो कोई गेट टुगेदर हुआ था, कोई पार्टी हुई थी, दोस्तों, दोस्तों के बीच में पार्टी हुई हो, या फिर फैमिली फंक्शन हुआ हो, या कुछ इस तरीके का, अ, जहाँ पर गेट टुगेदर होता है, गैदरिंग होती है लोगों की, वहाँ पर आप इस पर्सन से टकराए हो। हो सकता है कुछ लोग मंदिर में मिले हो अपने पर्सन से, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पर जो मुझे साफ-साफ नज़र आ रही है कि इस पार्टनर ने ना आपको बहुत कुछ सिखाया है। जब से ये पर्सन आपके साथ आए हैं, रिलेशनशिप में आए हैं, या फिर मैं बोलूँगी आपकी ज़िंदगी में आए हैं, आपकी ज़िंदगी में ना एक विजडम आई है, आपका स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई है। स्पिरिचुअलिटी से शायद आपका दूर-दूर तक नाता नहीं था, शायद सिर्फ आप अपने काम में रहते थे, लेकिन इस पर्सन से मिलने के बाद आपने एक कहते हैं ना, एक आपके अंदर एक चीज़ आई है कि मुझे ग्रो करना है, गीता पढ़ना शुरू कर दिया या फिर स्पिरिचुअल जो भी अच्छी अच्छी बुक्स है वो पढ़ना शुरू कर दिया, या अचानक ही कुछ मेडिटेशन करना शुरू कर दिया, कुछ नया करना शुरू कर दिया जो आपकी समझ को बढ़ाए, जो आपकी विजडम को बढ़ाए। इस तरीके की चीज़ें मुझे दिख रही है। अच्छा, मुझे एक चीज़ और दिख रही है कि इस पर्सन से, इस पर्सन के आपकी ज़िंदगी में आने के बाद आपकी लाइफ में, खासकर आपकी लाइफ में अबंडेंस आया है। ढेर सारा अबंडेंस आपने अट्रैक्ट किया है। ऑफिस में थे तो अचानक से या तो आपका प्रमोशन हुआ है या न्यू जॉब कहीं मिल गई अगर आप जॉबलेस थे तो, या फिर आपने देखा कि आपकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें होना स्टार्ट हो गई है। स्पिरिचुअली भी ग्रो किए हो और भी लाइफ में आपकी अच्छी चीज़ें आई हैं। तो एक चीज़ें, एक तरीके से आप इस पर्सन को बहुत ज़्यादा लकी मानते हो या फिर ये पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी रहे हैं और इस चीज़ को आप समझते हैं। ठीक है, ये चीज़ मुझे दिख रही है। इस पर्सन ने कहीं ना कहीं आपको इंडिपेंडेंट बनाया है, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट भी बनाया है और इमोशनली इंडिपेंडेंट भी बनाया है। इस पर्सन ने आपको सेल्फ लव करना सिखाया है, इस पर्सन ने आपको सेल्फ रिस्पेक्ट करना सिखाया है। ये चीज़ मुझे दिख रही है। पहले शायद आप खुद से प्यार नहीं करते थे, पहले शायद ऐसा था कि भाई मेरी ज़िंदगी में कुछ है नहीं या मेरी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है या मैं डिज़र्विंग नहीं हूँ, लेकिन जब से ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में आए हैं ना, आपने खुद से प्यार करना सीखा है, आप सही गलत का फैसला लेना सीख गए हैं, आपको एक समझदारी मिली है कि मेरी ज़िंदगी में मेरे लिए मुझे क्या चाहिए, ये चीज़ और कैसे मुझे अचीव करना है। प्रॉस्पेरिटी बिगिंस अगेन यहाँ पर अबंडेंस के साथ मुझे मिला है, तो मैं साफ-साफ ये बोल सकती हूँ कि आपकी ज़िंदगी में आपने प्रॉस्पेरिटी हासिल करी है, क्योंकि गार्डन का भी कार्ड आया है। तो डेफिनेटली इस पर्सन से मिलने के बाद आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी ग्रोथ, बहुत सारा अबंडेंस आपने देखा है, बहुत सारा you know prosperity आपने अट्रैक्ट किया। क्योंकि पहले तो मुझे यही दिख रहा है कि बहुत कुछ टूट गया था, बहुत कुछ बिखर गया था, शायद आप बिखर गए थे, लेकिन जब आप बिखर गए थे इस पर्सन के आने के बाद आपने दोबारा खुद को समझा, क्योंकि यहाँ पर मेरे को कार्ड यहाँ पर मिला है रीपेरेंटिंग योरसेल्फ का, यानी कि खुद को आपने दोबारा से खड़ा किया है। जो टूट गए थे ना, जो बिखर गए थे ना, इस पर्सन से मिलने के बाद आप दोबारा खड़े हुए हो। ठीक है, दोबारा खड़े हुए हो। और भले ही ये पर्सन आपको सेपरेशन दे दे, भले ही ये पर्सन आपको आ, छोड़ के चला जाए या धोखा दे दे, क्योंकि कुछ लोग का मुझे ये भी दिख रहा है कि इस वक्त आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक कर दिया है, इवन ये आपके सोलमेट है या फिर ट्विन फ्लेम है, उसके बावजूद इस पर्सन ने आपको सॉलिट्यूड दे दिया है, इस पर्सन ने आपको अकेला छोड़ दिया है, इस पर्सन ने एक तरीके से धोखेबाजी कर दी है, या फिर कुछ कुछ लोगों को बहुत सुनाया भी है आपके पर्सन ने, उल्टा सीधा सुना के ब्लॉक कर देना, भाग जाना, धोखाधड़ी करना, लेकिन उसके बावजूद आपने खुद पर काम किया है, आप बिखरे नहीं हो। उसके बावजूद आपको ये पता है कि इस पर्सन के साथ मेरा एक ऐसा connection है कि आज नहीं तो कल मेरी डेस्टनी, कहाँ गया वो कार्ड डेस्टनी वाला, मेरी डेस्टनी इस पर्सन को मेरे पास लेकर आएगी, क्योंकि आपको ये चीज़ पता है कि हाँ मैं और ये एक दूसरे के लिए ही बने हैं। आज भले ही ये मुझे नया रूप दिखा रहा है, आज मुझे भले ही ये ऐसा रूप दिखा रहा है जो मैंने सपने में भी नहीं सोचा था, लेकिन जो चीज़ मेरी डेस्टनी में है वो कितना ही दूर मुझसे चला जाएगा, क्योंकि देखिए उसके भी कुछ ना कुछ कर्मा है जो उसको करने हैं पूरे और लोगों के साथ, और आपके भी कर्मा है जो आपको पूरे करने हैं। तो सेपरेशन भी कई बार ज़रूरी हो जाता है। तो इस तरीके का एक सेपरेशन इस पर्सन ने दे दिया है, ये भी मुझे दिख रहा है कुछ लोगों के लिए। लेकिन फिर भी आपने इस वक्त, इस वक्त की अगर मैं आपकी एनर्जीज देखूं तो इस वक्त आपने चॉइस ली है, ये चॉइस ली है कि अब आप अपने आप से प्यार करेंगी, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट पर काम करेंगी। अगर लड़के हैं तो ये आपके लिए है, लड़की है तो आपके लिए है। जिस तरीके जो भी है आप देख रहे हैं, एनर्जीज की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा, लड़का लड़की जो हो उस तरीके से ध्यान रखिएगा। तो अब आपकी जो एनर्जीज है वो उस तरीके की है कि अब मुझे मेरी ज़िंदगी में सेल्फ लव करना है, मुझे मेरी ज़िंदगी में मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट से बढ़कर कुछ नहीं है। क्योंकि क्योंकि देखो ये जो दो कार्ड है ना, ये दो कार्ड यही दिखा रहे हैं कि जो करंट की एनर्जीज हैं वहाँ पर मुझे यही दिख रहा है कि आपको इस पर्सन से, भले ही ये मेरा सोलमेट है, भले ही मेरा ये ट्विन फ्लेम है, मैंने क्या कहा, लेकिन ट्विन फ्लेम भी कई बार कर देते हैं कुछ ना कुछ गलत, सोलमेट्स भी कर देते हैं अगर कभी कार्मिक ट्रेट्स दिखाते हैं तो। डिपेंड, सब लोगों के साथ नहीं होगा लेकिन बहुत सारे लोगों के साथ फिर भी है, क्योंकि ये दोनों कार्ड आए हैं, ठीक है। तो इस वक्त सेपरेशन दे दिया है या फिर बहुत ही गंदा वाला बेरुखी वाला व्यवहार आपके साथ किया है, लेकिन इस व्यवहार से आप घबराए हुए मुझे नहीं दिख रहे। डिसीजन लिया है कि भाई अब बहुत हो गया, अब खुद से प्यार करना है, अब मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट की बात है, अब ये वो झुकना मनाना बहुत हो चुका है। अब एक बाउंड्री सेट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो कि मेरी ये बाउंड्री है, इससे आगे अब मैं नहीं आऊँगी या मैं नहीं आऊँगा, बहुत कर लिया, बहुत झुक लिया, अब इस हेल्दी बाउंड्रीज के आगे मैं किसी को नहीं आने दूंगी, चाहे वो मेरा सोलमेट हो, चाहे वो मेरा ट्विन फ्लेम हो। इस तरीके के एनर्जीज में मुझे आप नज़र आ रहे हैं, मुझे आप सेल्फ लव करते हुए नज़र आ रहे हैं, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है दोबारा से अपने ऊपर काम कर रहे हो। एक बच्चा जो कहीं खो गया था, जो बड़ा हंसता था, बड़ा चंचल था, जो खुद से प्यार करता था, मस्ती करता था, जो इनसे मिलने के बाद और इस वक्त खासकर मिलने के बाद तो शायद अच्छा रहा कुछ टाइम, लेकिन इस वक्त अगर चीज़ें ख़राब हो रही हैं, जो उदास हो गया था, परेशान हो गया था, वो दोबारा अब वो बच्चा बनना चाहता है। आप दोबारा उस बच्चे को जगाना चाहते हो, अब दोबारा आप उस एनर्जीज़ में आना चाहते हो, दोबारा से खुद से प्यार करना चाहते हो। इसीलिए आपने बाउंड्री सेट कर, कर, कर रखी है। इसीलिए आप अपने करियर पे फोकस करते हुए ज़्यादा ध्यान दे रहे हो, मुझे स्पिरिचुअलिटी पे भी फोकस कर रहे हो और अपने करियर पे भी फोकस कर रहे हो और एक फर्म फाउंडेशन बनाना चाहते हो। आपको पता है कि ये जो पर्सन है ऑलरेडी आपका डेस्टाइंड पार्टनर है, इसलिए रोने से, परेशान होने से, अपनी एनर्जीज को डिप्लीट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ ज़रूरी है कि मैं खुद पर काम करूँ, ज़रूरी है कि मैं अपने अबंडेंस पर काम करूँ, अपनी प्रॉस्पेरिटी पर, अपने करियर पर काम करूँ, क्योंकि ये पर्सन तो ऑलरेडी मेरा है, ये तो मेरे पास आने ही वाला है। और हेल्दी बाउंड्रीज़ का मतलब सीधी सीधी बात यह है कि भाई ऐसा नहीं कि तुम आ गए दो दिन बाद और फिर मुझे उल्टा सीधा सुना कर ब्लॉक करके भाग गए। तो अब आप उस एनर्जीज़ में मुझे लग रहे हो कि अब आपने खुद चॉइस रखी अपने लिए कि भाई सही होगा, अच्छा होगा मेरे लिए तो तो मेरी ज़िंदगी में एंट्री करेगा, और अगर इसने वही चीज़ दिखाई तो भाई मुझे इससे दूर जाने में भी कोई परहेज़ नहीं है। एक और कार्ड निकल कर आया था सेक्सुअलिटी का, तो डेफिनेटली इस पर्सन के साथ आपने जैसा फील किया किसी और के साथ फील नहीं किया। वो जो टच आपने इसके साथ महसूस किया, किसी और का टच शायद उसके बाद आपको कभी अच्छा ही नहीं लगा या उससे पहले कभी अच्छा ही नहीं लगा होगा। अगर वाकई इस पर्सन के साथ आपकी कभी भी फिज़िकल इंटीमेसी हुई है तो एक अलग लेवल का एक डिवाइन एक्सपीरियंस आपने उस चीज़ को किया होगा। देखो, लोग इस चीज़ को ना बड़ा गलत नज़रिए से देखते हैं, इसको बड़ा लस्ट की फीलिंग से देखते हैं, लेकिन जहाँ पर बहुत DIVINE CONNECTION होता है या फिर एक, एक सोलमेट CONNECTION या फिर एक ट्विन फ्लेम CONNECTION होता है ना, वहाँ पर जो इंटीमेसी होती है ना वो भी बहुत डिवाइन हो जाती है। क्यों? क्योंकि इमोशनल बहुत हाई होते हैं। इमोशंस अगर आप दोनों के बहुत प्योर और रियल हैं तो वो इंटीमेसी भी बहुत प्योर और रियल होती है और बियॉन्ड, बियॉन्ड इमेजिनेशन होती है। ठीक है, ये चीज़ आपने एक्सपीरियंस ज़रूर की है इस पर्सन के साथ। और ये सिर्फ फिजिकल इंटीमेसी नहीं है, ये सोल और हार्ट से भी इंटीमेसी आपने इस पर्सन के साथ फील की है। दूर रहकर भी ये पर्सन आपको अपने पास लगता होगा, आप इसको हर पल महसूस करते होंगे। एक टच भी आपको ऐसा लगता होगा कि बस आप संपूर्ण हो गए, आप इस पर्सन के इस टच के लिए। या डेफिनेटली ये जो टच इस पर्सन के आपको मिलता होगा ना, जब आपका हाथ भी पकड़ते होंगे, आपको हक भी करते होंगे, आपको किस भी करते होंगे, तो आपको एक अलग ही फीलिंग नज़र आती होगी। इस टाइप का रिलेशनशिप है ये जो आपने ऑर्डिनरी लोगों के साथ कभी फील ही नहीं किया।
तो अब देख लेते हैं आगे का फ्यूचर आपके रिलेशनशिप का, यानी कि कहानी आगे क्या मोड़ लेगी। यूनिवर्स गाइड करिए और मुझे बताएं जो मेरे व्यूअर्स हैं जो अपने पार्टनर का नाम मन ही मन ले रहे हैं, उनके रिलेशनशिप में आके क्या कुछ हो सकता है। पहला कार्ड हम देख लेते हैं यहाँ पर। ओह माय गॉड, <laughs> पहला कार्ड यहाँ पर है टेन ऑफ कप्स। ओके, दूसरा कार्ड यहाँ पर है नाइन ऑफ वॉन्ड्स का। तीसरा कार्ड यहाँ पर है टू ऑफ कप्स का। ओह माय गॉड, और क्या निकल कर आ रहा है यहाँ पे भाई? ओह माय गॉड, यहाँ पर आ गया है द लवर्स का card, bottom of the deck six of pentacles का कार्ड। अब वैसे तो मुझे सब पता चल ही गया है, लेकिन फिर भी मैं इस डेक से भी दो तीन कार्ड निकाल लेती हूँ। भाई ऐसा तो किसी रीडिंग में नहीं हुआ मेरे ख्याल से, जहाँ पर लवर्स की एनर्जीज, जहाँ पर यहाँ पर आ, देखिए टेन ऑफ कप्स की energies and two of cups की एनर्जीज। जो हमने रीडिंग की थी क्या बोला था, सोलमेट की एनर्जीज है और ट्विन फ्लेम की भी एनर्जीज है। सोलमेट एंड ट्विन फ्लेम्स दोनों ही हैं यहाँ पर भाई। लवर्स भी है, टू ऑफ कप्स भी है एंड डेस्टाइंड पार्टनर मैंने ऑलरेडी बोला था यहाँ पर बहुत लोगों की शादी है, डेस्टिनी में हो, डेस्टिनी में है आपका पार्टनर। माय गॉड, चलो चलो यहाँ पर भी एक दो कार्ड देख लेते हैं। यूनिवर्स गाइड करें और बताएं और क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, क्योंकि हम तो ऑलरेडी हैप्पी हो गए भाई। बैलेंस, आपके रिश्ते में बैलेंस बनेगा और डेफिनेटली टू टू नंबर यहाँ भी है और टू नंबर यहाँ भी है, तो बैलेंस है आपके रिश्ते में। अभी नहीं है कोई बात नहीं, इट्स ओके, आने वाले टाइम में बैलेंस आएगा आपके रिश्ते में। और क्या आएगा आपके रिश्ते में? आपके रिश्ते में रेस्ट एंड रेजुवनेट, थोड़ा सा रेस्ट करना है, थोड़ा सा आराम करना है, क्योंकि बहुत काम कर लिया, बहुत थक गए। फ्यूचर में भी आपको थोड़ा रेस्ट करने का, रेस्ट का मतलब सीधा सीधा ये है मेडिटेट करना है, खुद से जुड़ना है। बहुत ज़्यादा परेशान होने की, सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो है डेस्टिनी में, जो मिलना है, जो आपका है वो आपका ही होकर रहेगा। तो टेंशन लेने की, फिक्र करने की तो कोई ज़रूरत है ही नहीं, है ना भाई। बोर्डम एंड डी कंसेंट, तो भाई ठीक है, ज़्यादा बोर होना नहीं है, या फिर ज़्यादा ये नहीं है कि एक होता है ना कि परेशान हो गए चीज़ों से, बोर हो गए चीज़ों से। ये फ्यूचर में आपको ऐसा लग सकता है कि यार मैं बहुत बोर हो रहा हूँ, लेकिन इसका रिश्ते से कोई लेना देना मुझे नहीं खास नज़र आ रहा। मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि थोड़ा सा आपको टेंशन नहीं लेकर थोड़ा सा अपने कहते हैं ना कि जो काम कर रहे हो, जो करियर कर रहे हो, थोड़ा सा साइडलाइन कर लो। भाई अभी दस दिन की छुट्टी लेके कहीं बाहर घूमने जा रहे हैं, ट्रैवलिंग को भी दिखाता है। ये नहीं कि परेशान हो रहे हो, बोर हो रहे हो, अपने पार्टनर के साथ ट्रैवल कर लो, कहीं घूम कर आ जाओ, कहीं इंजॉय करके आ जाओ, ठीक है, ये चीज़। चलिए एक लास्ट कार्ड, एंड क्राउन चक्र जो कि विजडम को भी दिखा रहा था। डेफिनेटली अभी देखो क्या होगा फ्यूचर में ना। आह, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस पार्टनर को कहीं ना कहीं आपके, आपकी कमी का एहसास होगा। ये कार्ड जो बोर्डम का एक कार्ड आया था ना, ये यहाँ पर ये चीज़ भी दिखाता है कि विथ नाइन ऑफ कप्स के, नाइन ऑफ वॉन्ड्स के साथ अगर मैं इस कार्ड को देखूँ तो ये कार्ड ये भी दिखाता है कि आपका पार्टनर ना आगे जाके, जो अभी आपको मैं बोल रही थी कि शायद धोखा दे दिया है या, या थोड़ा सा उल्टा सीधा बिहेव कर दिया है, आगे जाके ये सोचेगा कि मेरी ज़िंदगी में कुछ तो कमी है और मुझे समझ नहीं आ रहा कमी क्या है। क्योंकि देखिए ये दो दो बार कार्ड्स कहाँ यहाँ पर ये दिखाए हैं कि ये जो connection है ये बहुत इंपॉर्टेंट connection है, ये कोई कार्मिक connection नहीं है कि आज आए कल चले गए। ये ऐसा connection है जो बहुत मुश्किल से मिलता है और, और लंबा चलने वाला connection है, एक स्पिरिचुअल connection है। तो आप उससे जितनी भी दूर भाग जाओ, आपकी सोल पुकारती है, आवाज़ लगाती है, और फिर आप बोर होते हो, कहीं ना कहीं बोर होते हो इन द सेंस आपको लगता है सब कुछ है मेरी ज़िंदगी में। हो सकता है इसके कार्मिक पार्टनर्स हो, इसकी वाइफ हो, या इसकी गर्लफ्रेंड हो, या इसका हस्बैंड हो, इसका बॉयफ्रेंड हो, इसकी फैमिली हो, उसके बावजूद बोर्डम, दैट मीन्स उसको लग रहा है कि कुछ नहीं है यार ज़िंदगी में, सबके साथ रहते हुए भी अकेला अकेलापन महसूस क्यों हो रहा है, बोर्डम सा क्यों, क्यों महसूस हो रहा है, इस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है ये कार्ड। ये फ्यूचर में ये पर्सन, आपका पर्सन अजीब सी बेचैनी महसूस करेगा। ये कार्ड ये भी दिखाता है कि ये पास्ट में उल-, उलझेगा, पास्ट की यादों को, अ, यादें इसको सताएंगी, यानी कि आपके साथ अच्छे बिताए हुए पल को ये पर्सन याद करेगा आगे जाके फ्यूचर में। अभी शायद नहीं भी कर रहा है, लेकिन आगे आने वाले टाइम में इस पर्सन को आपकी यादें हावी होने वाली हैं। प्रेजेंट में इसका दिल नहीं लगेगा, प्रेजेंट में जो भी काम करेगा, चाहे करियर में हो चाहे फैमिली में हो, इसको बोर्डम लगेगा, इसको लगेगा मेरा मन नहीं लग रहा, मुझे तो पास्ट की यादें आ रही हैं। और जब ये इसको पास्ट की यादें आएंगी तो कहीं ना कहीं इसको एक विजडम मिलेगी, इसका क्राउन चक्र ओपन होगा और ये शायद मेडिटेट भी करे, शायद एक स्पिरिचुअल विजडम इसको मिले एंड then ये बैलेंस बनाने की कोशिश करेगा आपके साथ। दोबारा ये पर्सन यूनियन करेगा, क्योंकि यूनियन का एक कार्ड नहीं है भाई, एक कार्ड नहीं है यूनियन का, <laughs> यूनियन के तीन तीन कार्ड हैं। इसका मतलब सीधा सीधा यस यस और यस है, नो का तो सवाल ही नहीं उठता है। एफएम करना तो बनता ही है, क्योंकि connection ऐसा वैसा connection नहीं है, आपकी यादों से भाग नहीं पाएगा आपका पार्टनर, ये पक्की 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 बात है। मेरे ख्याल से बहुत कम रीडिंग होगी जहां पर इस तरीके के कार्ड हो, मेरे को तो याद भी नहीं है, या तो ये कार्ड आता है या ये कार्ड आता है, ये तीनों के तीनों कार्ड आ जाना बहुत रेयर है। तो आज का प्यार के नाम पर ही मैं रीडिंग कर रही थी, पहली रीडिंग इस साल की, और इतने ब्यूटीफुल कार्ड्स, इतना ब्यूटीफुल रीडिंग। मैं खुद खुद की रीडिंग को बोल रही हूँ ब्यूटीफुल क्योंकि मुझे बहुत खुशी हो रही है कि इतने प्यारे ब्यूटीफुल कार्ड आज की रीडिंग में निकल कर आए हैं। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, क्लेम करो, क्योंकि डेफिनेटली इस प्यार की कहानी जिस भी मोड़ पर इस वक्त है, शायद वो मोड़ अच्छा ना हो, बहुत सारे स्पीड ब्रेकर्स हो या बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स हो, बहुत सारी दिक्कतें हो, लेकिन इस प्यार की कहानी का जो अंत है, यानी कि जो मंजिल है, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तो ये थी आज की reading. So thank you so much for watching my video. Bye.